आज हम गेहूं के आटे से इतना Tasty हेल्दी ऐसा नाश्ता बनाएंगे जिसके साथ आपको कोई भी सब्जी भाजी बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे फटाफट ब्रेकफास्ट में, टिफिन बॉक्स, डिनर या फिर सफ़र के लिए बना सकते हैं। इतना मज़ेदार होता है कि हफ्ते में 2 बार बनाना पसंद करेंगे। दोस्तों, आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। हेलो दोस्तों, मैं हूं श्यामली। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस हेल्दी Tasty नाश्ते को बनाने के लिए मैंने लिया है 2 कप गेहूं का आटा। ग्राम्स में देखें तो 300 ग्राम। तो मैंने मेजरिंग कप से नापा है, आप किसी कटोरी से भी नाप सकते हैं। साथ में हम 2 चम्मच बेसन डालेंगे। बेसन डालने से टेस्ट भी बढ़ जाएगा और टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा। वैसे आप चाहें तो बेसन को स्किप कर सकते हैं। और अब हम बाकी की चीज़ डालने से पहले सबसे पहले मोयम डालेंगे। तो आप देसी घी भी डाल सकते हैं या फिर अगर आपको घी खाना नहीं पसंद तो ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं 3 चम्मच ऑयल डाल रही हूँ। तो सबसे पहले हम बाकी की चीज़ डालने से पहले ऑयल डालेंगे या फिर घी, और अच्छे से आटे में मिलाएंगे ताकि ऑयल अच्छे से मिल जाए। तो बहुत ही अच्छे से मिला लिया है और मैं आपको दिखा देती हूँ। जब आप हाथों में लेना तो बहुत ही हल्का सा बंधना चाहिए। और अब हम हल्के फुल्के मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हाफ टी स्पून अजवाइन डाल दें, 1/4 टी स्पून कुटी हुई काली मिर्च, नमक स्वाद अनुसार मैं यहाँ पे हाफ टी स्पून डाल रही हूँ, 1 छोटी चम्मच जीरा। तो बहुत ही थोड़े से हमने मसाले डाले हैं। और अब डाल दीजिए एक मध्यम आकार का छोटे टुकड़ों में कटा हुआ प्याज, 1 चम्मच धनिया पत्ती, 1 बारीक कटी हरी मिर्च, 4 से 5 करी पत्ता। तो करी पत्ता इस रेसिपी में डालना ऑप्शनल है। और दोस्तों, आज मैं ना बिल्कुल भी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, आपकी इच्छा हो तो थोड़ा सा डाल सकते हैं। और अब हम सभी चीज़ों को मिला लेते हैं ताकि प्याज में जितना रस है उसमें आटा थोड़ा सा भीग जाए और मसाले भी आटे में मिल जाएं। मिलाने के बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। तो पानी रूम टेम्परेचर का है तो आटा बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए, इसलिए पानी धीरे धीरे ही डालें। और इस तरीके से हम मैश करते हुए डो को समेट लेते हैं, यानी आटा लगा के तैयार कर लेते हैं। बस इतना ध्यान दीजिएगा कि आटा मीडियम सॉफ्ट होना चाहिए। फिर से पानी डालें। तो धीरे धीरे पानी डालते हुए डो को समेट लिया है। तो प्याज से भी पानी अलग होंगे, इसलिए इसी तरीके से थोड़ा सा सख्त रखिएगा। और अब हम ऊपर से आधा छोटी चम्मच ऑयल डालते हैं ताकि डो बिल्कुल भी ना सूखे। बस इस तरीके से ऊपर ऊपर मिला ले। और अब बहुत ज़रूरी है कि 2 से 3 मिनट हम डो को रेस्ट पे रखें। 2 से 3 मिनट हो चुका है और इतनी ही देर में अच्छे से सेट हो गए हैं। तो बस आपको इतना ध्यान देना है कि आपको रोटी के आटे की तरह कस-कस के नहीं गूंथना है, बस इसी तरीके से समेटते हुए हमें बांधना है। तो मैं आपको टेक्सचर दिखा देती हूँ। जब आप तोड़ेंगे ना तो देखिए इस तरीके का टेक्सचर होना चाहिए। देखिए टुकड़े टुकड़े में टूट रहा है। तो बस हल्के हाथों से समेट ले और किचन बोर्ड पे इस तरीके से हल्का सा गोल कर ले और दाबते हुए हम हाथों से या फिर चाकू से 4 भागों में बांट लेते हैं। तो 2 कप आटे से आपके 4 नाश्ते बन जाएंगे। अगर आप ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो 3 कप आटा या 4 कप आटे का इस्तेमाल कीजिएगा। और अब एक भाग उठाइए और इस तरीके से हम गोल कर लेते हैं और गोल करने के बाद हाथों से हल्का सा दाब लेते हैं। इसी तरीके से हम बॉल बनाते हुए सारे पेड़े को तैयार कर लेते हैं। तो देखिए मैंने सभी को बना लिया है। और अब तवा या पैन चढ़ाइए। तवा गर्म हो चुके हैं, फ्लेम को हम मीडियम रखते हैं और इस तरीके से हम कुछ सेकंड के लिए उलट पलट के हल्का सा लोइयों को सेक लेते हैं। तो एक ही बार मैंने चारों को डाल दिया है। 15 सेकंड एक तरफ से सीख जाने के बाद वापस से पलटी कर ले। तो देखिए हल्का सा सिक चुका है, तो इससे ज़्यादा आपको नहीं सेकना है। तो बस इतना मान के चलिए कि दोनों तरफ से आपको 20-20 सेकंड के लिए सेक लेना है। फ्लेम बंद कर दें और अब हम वापस से बोल में निकाल लेते हैं। और अब हम एक लोई लेंगे और बेलन से बेल लेते हैं। तो इस तरीके से कच्चा पक्का सेक लेने से कहीं से कच्ची कच्ची नहीं रहेगी और बहुत ही बढ़िया क्रैक्स आता है, यानी किनारों से फटने लगता है। तो इसी तरीके का टेक्सचर चाहिए हमें। तो हमें पराठे जितना मोटा रखना है तभी खाने में बढ़िया लगेगा। तो देखिए हमने बेल लिया है और बिल्कुल भी सूखे आटे का इस्तेमाल नहीं किया है। तो मैं आपको मोटाई दिखा देती हूँ। देखिए पराठे जितना ही मोटा है। तो बस इसी तरीके से हम सेकते जाएंगे और बेलते जाएंगे। लेकिन मैं आपको एक और कोकी बेल के दिखाती हूँ। तो आज हम सिंधी कोकी बनाने वाले हैं, इसलिए मैंने कहा कि आप ऑयल के बदले घी भी डाल सकते हैं और करी पत्ता डालना ऑप्शनल है। तो हमने मोयम डाला है और थोड़ा सा कच्चा पक्का सेका है, इसलिए बहुत ही सॉफ्ट और खस्ता है, इसलिए सावधानी से ही उल्टे वरना टूट भी सकते हैं। चलिए फटाफट सेक लेते हैं। तो वापस से मैंने तवा चढ़ा दिया है। थोड़ा सा ऑयल हम तवे पे लगा देते हैं। तवा गर्म हो चुका है, फ्लेम को हम लो कर देते हैं ताकि आहिस्ता आहिस्ता पके। तो इसी तरीके से पकने दे। 1 मिनट के बाद हम पलटी करेंगे। तो हल्का सा सेक जाने के बाद पलटी कर लें। तो देखिए कितने अच्छे से रोस्ट हो रहे हैं। और अब बहुत ज़रूरी है कि चाकू से इस तरीके से होल कर दे, यानी कि छेद कर दे, ताकि जब हम ऑयल डालें या फिर घी डालें अंदर तक जाए और कहीं से कच्ची कच्ची ना रहे। तो बस इसी तरीके से धीमी आंच पे दूसरी तरफ से भी पकने दे। तो 1 मिनट पीछे से भी सेक लिया है। तो आटे में मैंने ऑयल का इस्तेमाल किया है, तो सिंधी कोकी फीकी फीकी ना लगे इसलिए अभी मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो थोड़ा सा हम घी ऊपर की ओर लगा देते हैं और अब पलटी कर लेते हैं।
देखिए कितने अच्छे से रोस्ट हुए हैं और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया क्रैक आया है। तो रोज़ रोज़ गर्मियों में एक जैसा सब्जी खाने का मन नहीं करता है, तो आप इस तरीके से मुंह का स्वाद बदलने के लिए ब्रेकफास्ट में, डिनर में या फिर सफ़र में बना सकते हैं। सभी को बहुत पसंद आएगा। थोड़ा सा घी मैंने दूसरी तरफ भी लगा दिया है, पलटी कर लेते हैं। तो देखिए कितना अच्छा सुनहरा कलर आ रहा है। तो बस उलटते पलटते हम अच्छे से करारा सेक लेते हैं। तो घी लगाने के बाद आप चाहें तो फ्लेम को लो टू मीडियम कर सकते हैं। तो टोटल आपको एक सिंधी कोकी बनाने में 4 से 5 मिनट का टाइम लग जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता पकेंगे तो कलर बहुत सुनहरा आएगा। तो अच्छे से गोल्डन क्रिस्प कर लिया है ताकि बहुत ही बढ़िया टेस्ट आए। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आप घी ऑयल सेकने के टाइम नहीं डालिएगा तो सिंधी कोकी बन ही नहीं सकती। ये ऑयल डालना आपकी चॉइस है, लेकिन आटे में मोयम ज़रूर डालिएगा, वरना टेक्सचर रोटी जैसा आ जाएगा। तो बहुत ही अच्छे से चारों तरफ से क्रिस्प कर लिया है। तो बस प्लेट में निकाल ले। इसी तरीके से हम सारे बना लेंगे। तो सभी सिंधी कोकी को मैंने बना लिया है, सर्व कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त दिख रहा है, कितना अच्छा टेक्सचर आया है, बहुत ही अच्छे से पके हैं। तो मैं आपको चारों तरफ से एक बार दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कोकी बनके तैयार हुए हैं। और जैसा मैंने कहा कि अगर आप ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो 1 किलो आटे का इस्तेमाल कीजिएगा। इसे अदरक लहसुन के अचार के साथ सर्व किया है। आप ऐसे भी खाइएगा तो Tasty लगेगा। और साथ में दही भी रखा है, तो आप गर्मा गर्म चाय के साथ भी परोस सकते हैं। सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए, तो आप देख सकते हैं हाथ रखते के साथ टूट गए हैं, कितने खस्ता बने हैं। देखिए ठंडे हो जाने के बाद भी इतने ही ज़बरदस्त रहेंगे। तो एक बार बनाना तो बनता है। कैसा बना ये ज़रूर बताइए।
वीडियो के लास्ट में मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से मेरे साथ बने रहिएगा। मैं कल फिर मिलूंगी ऐसे ही मज़ेदार आसान रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए। Bye and take care.